Mission Raniganj का जो शॉकिंग हाल देखने को मिल रहा है दोस्तों एट प्रेजेंट सेकेंड डे, मतलब मुझे थोड़ा सा लगा था कि पहले लगा था कि Mission Raniganj जो है दूसरे दिन अच्छे से चढ़ाई कर सकती है, पर एट प्रेजेंट जो हाल देखने को मिल रहा है मॉर्निंग ऑक्यूपेंसी वगैरह देख के may be three one point nine crore का एडवांस बुकिंग मुझे देखने को मिला है। पर देखो जो कलेक्शन है वो साढ़े तीन से चार करोड़ का ही देखने को मिल रहा है। अब आपको ये बता देता हूँ कि ऐसा क्यों हो रहा है कि मतलब 1.86 करोड़ लगभग ऐसा है तो चार करोड़ क्यों, पाँच छः करोड़ का तो बुकिंग, सॉरी पाँच छः करोड़ का तो कलेक्शन दिखना चाहिए। होता क्या है, ये जो कलेक्शन है ना, ये भी, हाँ, ये जो प्रेडिक्शन किया जाता है वो भी वॉकिंग ऑडियंस पे किया जाता है। अब वॉकिंग ऑडियंस इसमें इंटरेस्ट नहीं दिखा रही है, इसलिए वो कम दिख रहा है। देखो पहले दिन लगभग मूवी ने तीन करोड़ भी नहीं कमाया, ऐसे रिपोर्ट्स आ रहे, टू पॉइंट एट करोड़ कमाया, मतलब आप समझ जाओ। इसीलिए जो दूसरे दिन का प्रेडिक्शन है वो भी अब कम दिख रहा है। अगर दूसरे दिन ये मूवी सिर्फ चार से पाँच करोड़ कर रही है तो दो दिन में सेवन करोड़ का कलेक्शन आ रहा है, सेवन से लेके एट करोड़। मे बी अक्षय के फैंस को बुरा लगेगा, लेकिन अब मुझे भी यही लगता है कि समहाउ अक्षय सर ने अब उनकी क्वालिटी के अनुसार मूवीज़ करनी चाहिए। आइदर उनकी ताकत है एक तो एक्शन या फिर कॉमेडी, बस। बेस्ड ऑन ट्रू स्टोरी की एक टाइम था वो जब उन्होंने टॉयलेट एक प्रेम कथा, पैडमैन वगैरह जो फिल्में दी थी, एक वो एक टाइम निकल गया। अब ये फिल्में मे भी चलती नहीं, कोविड के बाद एक तो एक्शन मूवी चल रही है और प्रमोशन ज़ीरो करना ये बहुत शॉकिंग था। ये आप डिफेंड करो ही मत कि भाई प्रमो इनकी गलती हुई है, पूजा एंटरटेनमेंट हो, अक्षय कुमार हो, प्रमोशन ज़ीरो करना जस्ट because कि ओ एम जी टू चल गई थी तो ये भी चलेगी। Reality of O M G two बताऊँ आपको, C B F C certificate का जो झमेला हुआ था ना, ए सर्टिफिकेट वाला, वो लगभग कोर्ट में वगैरह जो भी था वो बीस दिन मामला चला था। और उससे ना भले वो ए सर्टिफिकेट था लेकिन उससे उसका प्रमोशन हो गया था। अब यहाँ पे थोड़ी ना ए सर्टिफिकेट है, वो प्रमोशन हुआ था और गदर टू की हाइप जो इसको भी मिल गई। आप माने ना माने ये सच है, वरना लास्ट की जो पांच फिल्में हैं अक्षय सर की वो बहुत बुरी तरीके से गई थी। और देखो आप ये बोल रहे हो कि अक्षय सर को स्पेशल हेट कुछ लोग कर रहे हैं इसलिए हो रहा है, नहीं हो रहा है भाई इसकी वजह से। सिंपल बात थी, ओ एम जी टू के वक्त अक्षय सर छः महीने बाद आए थे, यहाँ पे ये मूवी लगभग एक डेढ़ महीने बाद आ रही है, तो भाई फिर प्रमोशन भी तो होना चाहिए, अगर आ रही है तो आ रही है। पर यहाँ पे मैंने अक्षय कुमार सर की फ़ैन क्लब्स के भी कुछ कमेंट्स देखे जहाँ पे उन्होंने लिखा था कि अब <clears throat> अक्षय सर को फिल्में ही चेंज करनी चाहिए, वो कॉमेडी या फिर एक्शन के साथ आए, जो कि अगले साल इनकी अच्छी फिल्में आ रही है। तो Mission Raniganj को इतने जल्दी रिलीज़ करने की ज़रूरत थी क्या? सवाल मेरा ये भी है, क्योंकि अगर आप बोलोगे नहीं नहीं भाई गदर टू की वजह से नहीं, ओ एम जी टू अपने दम से चली, उसमें कंटेंट है, तो क्या इसमें कंटेंट नहीं है? इससे हज़ार गुना ओ एम जी टू से बेटर कंटेंट है इसका। ये मूवी में ओ एम जी टू से भी बहुत बेटर एक्शन, एक्शन एक्टिंग की अक्षय सर ने, जाके देख लेना मूवी को, मैं सीरियसली बोल रहा हूँ, कम कहीं पे भी नहीं है ये। पर मैंने जो पॉइंट्स उठाए हैं उस पर सोचिएगा ज़रूर। अब अगली मूवी तो आई थिंक वो सुराराई का रीमेक जो है आ, वो आने वाली है फेब्रुआरी में। हाँ उसमें बहुत वक्त है वैसे, वो चल भी सकती है क्योंकि भाई डिफरेंस बहुत है। आई थिंक अभी अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, चार महीने का, हालांकि हाँ ठीक है, चार महीने का डिफरेंस भी ठीक है, अगले साल आ रही है। और बाकी तो भाई तगड़ा है अगला साल, अक्षय सर का हाउसफुल फाइव है, स्काई फोर्स है, हेरा फेरी है, बड़े मियाँ छोटे मियाँ है, तो वेलकम टू द जंगल भी भूल गया था क्या मैं, तो भाई बहुत कुछ है। पर अगले साल ये मूवी थोड़ा लेट ला सकते थे, ऐसा मुझे तो लगता है भाई। देखते हैं अभी, जो सच है वही सच है। मुझे जो एक डर है ना कि वॉकिंग ऑडियंस का भी इन लोगों ने प्रेडिक्शन जो कम रखा है वो इसीलिए रखा है क्योंकि पहले दिन कम हुआ ना भाई, और अगर इनके प्रेडिक्शन के अनुसार मैं जाऊंगा तो पहला दिन 2.8 करोड़ हुआ हुआ है, दूसरा दिन 3.8 करोड़ हो रहा है। यस, 6.6 करोड़ से लेके 7 करोड़ दो दिन में, मुश्किल है भाई। और सच बोल रहा हूँ कि मैं भी थोड़ा गैप से भी आ सकते थे, क्योंकि देखो भाई हम बार बार जो लोग बोलते हैं ना भाई फैंस को ब्लेम मत आ, करना चाहिए, फैंस की गलती, भाई फैंस कितनी बार आएंगे देखेंगे। देखो क्या है, कभी-कभी ऐसा भी होता है ना कि फैंस हर मूवी पे पैसा खर्चा नहीं कर सकते, हम बहुत जल्दी फैंस को ब्लेम कर देते हैं। हाँ मैं एक टाइम पे बोला था राम सेतु के वक्त कि फैंस को मैंने ब्लेम किया था, आ, पर उस टाइम पे मैं ये नहीं सोचा था कि भाई उस टाइम पे भी अक्षय सर की चार मूवीज़ थिएटर में आई थी, पर फिर भी राम सेतु डिजर्विंग थी, मैं इसीलिए बार बार बोलता था। और अगर सेल्फी जैसी मूवी का अक्षय कुमार सर प्रमोशन कर रहे हैं तो Mission Raniganj जैसी बढ़िया मूवी का क्यों नहीं किया प्रमोशन? वहाँ पे तो वो वर्ल्ड रिकॉर्ड चल रहा था सेल्फी का, याद करो वो प्रमोशन कितना किया था उन्होंने। राम सेतु का भी जैसे चाहिए वैसे प्रमोशन नहीं किया था, वो तो भाई बाप लेवल फिल्म थी। देखते हैं भाई क्या होता है। आई होप कि मूवी चढ़े, लेकिन प्रैक्टिकली वो बोलते हैं ना कि एकदम अंधे तरीके से फॉलो नहीं कर सकते हम, जो सच है वो बताना भी तो ज़रूरी है। मैं बोल दूंगा अरे भाई रिलैक्स, चढ़ेगी भाई, चढ़ेगी, आज चढ़नी चाहिए थी। रिव्यूज़ वो यूट्यूबर्स को मारो गोली, क्रिटिक्स के रिएक्शंस अच्छे आए थे, तो आज वॉकिंग ऑडियंस में पकड़ के जा रहा हूँ कि आज मैं भी चार करोड़ का तो एटलीस्ट कलेक्शन होगा।
तो भी दो दिन में 6.8 करोड़ से लेके 7 करोड़ से मेरा प्रेडिक्शन है। और मैं ना प्रैक्टिकल बात करने वालों में से हूँ, झूठी उम्मीदें नहीं दूंगा आपको। देखते हैं क्या होता है।